Hello everyone and welcome to T S six. दोस्तों हम सब जो है मोबाइल यूज़ करते हैं और हम ये भी जानते हैं मोबाइल में कई सारे सिस्टम ऐप जो है इंस्टॉल हो जाता है। जब भी हम उसे uninstall करने जाते हैं तो हमें जो है वो uninstall का ऑप्शन आता ही नहीं। तो इन सारे सिस्टम ऐप्स को कैसे uninstall करें, वही तो प्रॉब्लम है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप सारे सिस्टम ऐप्स को uninstall कर सकते हो, वो भी बिना मोबाइल को रूट किए हुए। हाँ जी दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको वही बताऊंगा कि कैसे जो है आप सिस्टम ऐप्स को uninstall कर सकते हो बिना रूट किए हुए। और यहाँ पे आपको बहुत ही सिंपल से स्टेप्स फॉलो करना है और बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना, क्योंकि कई सारे स्टेप्स इंपॉर्टेंट स्टेप्स है इस वीडियो में और इस प्रोसेस में जो है कई सारे इंपॉर्टेंट स्टेप्स है। अगर ये सारे स्टेप्स को अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आप जो है सिस्टम ऐप्स को uninstall कर सकते हो बिना मोबाइल को रूट किए हुए। तो दोस्तों मैं ऐसे अमेजिंग ट्रिक्स अपलोड करते रहता हूँ इस चैनल में। अगर आप मेरे चैनल में नए आते हो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आता रहेगा। So guys let's get started.
तो दोस्तों ये जो है सिस्टम ऐप्स को uninstall करने के लिए हमें यहाँ पे दो एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा, जिसका ऐप्स जो है वो आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। तो सबसे पहले पहला एप्लीकेशन का नाम है पैकेज नेम व्यूअर, ठीक है। तो जैसे आप पैकेज नेम व्यूअर करेंगे, प्ले स्टोर में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो इसका डायरेक्ट लिंक भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से भी डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो या तो फिर आप प्ले स्टोर में जाकर भी सर्च कर सकते हो पैकेज नेम व्यूअर, ठीक है। तो इसका इंटरफेस जो है वो ऐसे देखने को मिल जाएगा, लोगो आप देख सकते हो, ऐसे जाके सर्च कर सकते हो। अभी दूसरा एप्लीकेशन जो है LADB application है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो LADB अगर आप सर्च करेंगे तो आपको प्ले स्टोर में देखने को मिल जाएगा लोकल ADB शेल। तो ये जो है ये करेंटली प्रीमियम वर्जन है, लेकिन आपको डिस्क्रिप्शन में APK मिल जाएगा और गूगल क्रोम में भी APK डाउनलोड कर सकते हो फ्री में। तो आपको डिस्क्रिप्शन जो है सारे लिंक्स मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जो है दोनों एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया है, पैकेज व्यूअर और उसके बाद LADB। तो यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीन में आपको एप्लीकेशन देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे जो है जो भी हम इंस्टॉल करते हैं उसको uninstall ऑप्शन जो है वो डायरेक्टली आ जाता है। यहाँ पे वीवो ऐप स्टोर है जो कि सिस्टम ऐप है मेरे केस में, तो यहाँ पे मैं वीवो ऐप स्टोर को uninstall करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं जो भी हमने ऐप को इंस्टॉल किया है वहाँ पे देख सकते हो uninstall का ऑप्शन आता है, लेकिन वही वीवो ऐप स्टोर जो भी की सिस्टम ऐप है वहाँ पे uninstall का ऑप्शन नहीं आता। अगर मैं ऐप इन्फो में जाता हूँ तो यहाँ पे सिर्फ हमें uninstall अपडेट्स आता है, यानी सिर्फ अपडेट्स को uninstall कर सकते हैं लेकिन ऐप को uninstall नहीं कर सकते। तो यहाँ पे इस केस में जो है वीवो ऐप स्टोर यहाँ पे मेरे सिस्टम ऐप है, तो इसको मैं uninstall करके दिखाऊंगा। ये ये केस जो है वो आप सारे मोबाइल्स में ऐसे ही कर सकते हो, जो भी सिस्टम ऐप्स है उसको आप uninstall कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे आपको रूट का जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। आपको सिर्फ एक ही चीज़ ध्यान रखना है, वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप किए, क्योंकि वीडियो में कई सारे इंपॉर्टेंट स्टेप्स है जो कि आप फॉलो करेंगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। दोस्तों ये वाला प्रोसेस जो है एंड्रॉइड 11 में और सारे एंड्रॉइड डिवाइसेस में काम करने वाला है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जो है डेवलपर ऑप्शंस एनेबल कर लेना है। अगर आपका एम आई फोन है तो आप बिल्ड वर्जन में सेटिंग्स में जाके बिल्ड वर्जन में जो है अबाउट फोन के अंदर बिल्ड वर्जन को अगर आप पाँच छः बार एनेबल टैप करेंगे तो आपको जो है बिल्ड वर्जन डेवलपर ऑप्शन जो है वो एनेबल हो जाएगा और आप जो है उसको एनेबल करके यूज़ कर सकते हो। तो मेरे केस में जो है सिस्टम मैनेजमेंट में मेरे को देखने को मिल जाएगा। तो आप जो है आप अबाउट फोन में जा सकते हो, आपके फ़ोन में अबाउट फोन में जाने के बाद बिल्ड नंबर पर टैप कर सकते हो, पाँच छः बार टैप कर लो, उसके बाद जो है आपका डेवलपर आप एनेबल हो जाएगा और आप डेवलपर ऑप्शंस में जा सकते हो। तो आपको सबसे पहले डेवलप डेवलपर ऑप्शंस में जो है आपको चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शंस को एनेबल कर देना है। अगर आपका ऑफ हो तो एनेबल कर लेना है। और यहाँ पे आपको सेटिंग्स यहाँ पे परमिशन जो है वो पूछेगा, यहाँ पे आपको सिंपली ओके पे टैप कर देना है। तो जैसे ही टैप कर देंगे आप जो है डेवलपर ऑप्शंस एनेबल हो जाएगा और यहाँ पे हमारा प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद दोस्तों डेवलपर ऑप्शंस ऑन करने के बाद आपको उसी के अंदर एक और ऑप्शन को एनेबल कर लेना है जिसका नाम है वायरलेस डिबगिंग। तो इस फीचर को, को भी आपको एनेबल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपका वायरलेस डिबगिंग जो है एनेबल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको और दो ऑप्शंस को एनेबल कर लेना है। तो ये वाला जो दो ऑप्शंस है वो मैं एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए एनेबल कर रहा हूँ, या फिर आप डायरेक्टली जो है आगे वाले प्रोसेस पे स्किप कर सकते हो, या तो फिर ये वाला जो ऑप्शन है इसको भी आप एनेबल कर सकते हो। तो ये जो दो ऑप्शन है वो स्केलेबल के लिए, यानी जब भी फ्री फॉर्म मतलब फोर्सफुली हमें जो है, अ, मल्टी, मल्टी स्क्रीन के लिए जो है ये यूज़ करने को देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप स्लाइटली स्क्रॉल डाउन नीचे और कर सकते हो। स्लाइटली स्क्रॉल डाउन नीचे करने के बाद यहाँ पे आपको रिसाइजेबल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, force activities to be resizable. तो आपको इसको ऑन कर लेना है। अगर ये आप ऑन नहीं करेंगे तो क्या होगा, स्प्लिट स्क्रीन में हमें जो है ये ऑप्शन, ये सेटिंग्स जो ऑप्शन है डेवलपर ऑप्शन यूज़ करने को नहीं मिलेगा, अलाउ नहीं करेगा, इसीलिए यहाँ पे मैं इसको एनेबल कर रहा हूँ। तो इसको ऑप्शन कर लीजिए। उसके बाद जो है आपको एक और ऑप्शन देख-, देखने को मिलेगा, enable free form size compact, इसको भी आप ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है हम यहाँ पे टोटल तीन ऑप्शंस एनेबल कर रहे हैं डेवलपर ऑप्शंस के अंदर, एक वायरलेस डिबगिंग, उसके जो है रिसाइजेबल कंटेंट और साइज कॉम्पैक्ट, ये ऑप्शन को आप एनेबल कर सकते हो। ये इसीलिए यूज़ कर रहे हैं, ये जो साइज कॉम्पैटेबल है ये इसीलिए ऑन कर रहा हूँ यहाँ पे मैं, क्योंकि डेवलपर ऑप्शंस का जो सेटिंग्स है वो मल्टी स्प्लिट स्क्रीन में यूज़ करने को अवेलेबल नहीं करता, इसीलिए ये दो और ऑप्शंस हैं यहाँ पे हम एनेबल कर रहे हैं। आप भी इसको, ये तीनों ऑप्शंस को एनेबल कर लो। दोस्तों डेवलपर ऑप्शंस के बाद यहाँ पे आपको LADB application जो है उसको यहाँ पे ओपन कर लेना है। जैसे ही इंस्टॉल कर लेंगे आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, पेयरिंग इन्फॉर्मेशन पोर्ट और यहाँ पे पेयरिंग कोड, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हम यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन यूज़ करेंगे, एक स्क्रीन ऊपर वाले स्क्रीन के लिए LADB और दूसरा स्क्रीन सेटिंग्स के लिए। तो ये दोनों का हम जो है स्प्लिट स्क्रीन यूज़ करेंगे अभी। तो सबसे ऊपर वाले स्क्रीन पे मैं यहाँ पे LADB यूज़ कर लेता हूँ, उसके बाद नीचे वाले स्क्रीन पे सेटिंग्स। तो आपके केस में भी दूसरा होगा, स्प्लिट स्क्रीन एनेबल हो जाएगा, तो आपको स्प्लिट स्क्रीन यूज़ कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले LADB को जो है ऊपर स्प्लिट स्क्रीन एनेबल कर लेता हूँ। आपको जो है विंडो सेलेक्ट करके दो स्प्लिट स्क्रीन में आपको दो, दो ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। ऊपर मैंने यहाँ पे LADB application use कर लिया और नीचे वाला पे यहाँ पे मैं सेटिंग्स ओपन कर लेता हूँ, विंडो टैब सेलेक्ट करके यहाँ पे सेटिंग्स ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर यहाँ पे LADB ओपन किया है और नीचे डेवलपर ऑप्शन जो कि सेटिंग्स है वहाँ ओपन कर लिया। तो आपको भी सेम, आपको दो स्क्रीन ओपन करके दोनों स्क्रीन में आपको एक स्क्रीन में LADB application और दूसरे स्क्रीन में सेटिंग्स जो कि डेवलपर ऑप्शंस सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने स्प्लिट स्क्रीन एनेबल कर लिया। अभी हमें जो है कनेक्शन करना है, वायरलेसली जो है हम कनेक्ट करेंगे। ऊपर जो है पोर्ट और पेयरिंग कोड दिख रहा होगा, उसको हमें वायरलेसली कनेक्ट करने के लिए हमें वायरलेस डिबगिंग के अंदर जो है हमें वो ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा कनेक्शन के लिए। तो आपको सिंपली वायरलेस डिबगिंग जो है वो ऑप्शन को आपको टैप कर लेना है। जैसे ही टैप करेंगे उसके अंदर चले जाएंगे तो हमें जो है पेयरिंग कोड और पोर्ट नंबर दोनों मिल जाएगा। यहाँ पे आपको अगर ऑफ है तो एनेबल कर लीजिए, ऑन कर लीजिए। ऑन करते ही आपको एक परमिशन पूछेगा, आपको सिंपली अलाउ कर देना है।
तो जैसी परमिशन जो है आप अलाउ कर देंगे तो आपको नीचे सबसे नीचे वहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, pair device with pairing code option देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली उस पर ध्यान देना है। यहाँ पे देख सकते हैं pair device with pairing code, तो हमें जो है पेयरिंग कोड की ज़रूरत है, वो ऑप्शन यहाँ पे हमें मिल गया, तो आपको सिंपली उस पर सेलेक्ट कर लेना है pair device with pairing code. इसको जैसे ही आप टैप कर लेंगे आपको जो है पोर्ट नंबर और पेयरिंग कोड दोनों मिल जाएगा, जो कि हम LADB के LADB application के अंदर डालेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं pair device with pair device with pairing code आ गया और यहाँ पे हमें पोर्ट नंबर मिल गया और ऊपर पेयरिंग कोड भी देखने को मिल गया। तो पोर्ट नंबर जो है लास्ट के फाइव डिजिट जो है उसको आपको पोर्ट पे एंटर कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं port I P and address and port, तो वो वाला पोर्ट के फाइव डिजिट जो है उसको आपको पोर्ट पे एप्लीके पोर्ट पे डाल देना है, ठीक है। जो भी LADB application है उस पर आपको डाल देना है। तो आप वेरीफाई कर लीजिए फिर से जो भी नंबर आपने डाला है वो सही है कि नहीं। उसके बाद यहाँ पे हम पेयरिंग कोड डालेंगे, जो कि राइट साइड में जो पेयरिंग कोड है वो पेयरिंग कोड पे डालेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं two five two four two forty five zero four three जो कि पेयरिंग कोड है वो यहाँ पे हम एप्लीकेशन के अंदर डालेंगे, एंटर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एंटर कर लेता हूँ, जो जो भी हमारा पेयरिंग कोड था वो पेयरिंग कोड जो है वो यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं वेरीफाई कर लेता हूँ, ठीक है। टू फोर्टी फाइव, तो सबसे पहले पोर्ट वेरीफाई कर लेता हूँ और पोर्ट सही है, पोर्ट नंबर जो है वो भी सही है। उसके बाद पेयरिंग कोड भी सेलेक्ट कर लेता हूँ, पेयरिंग कोड भी सही है two forty five zero four three. तो जैसे ही ये कर लेंगे आपको सिंपली जो है ओके पे कर देना है। तो जैसे ही ओके कर देंगे आपको जो कमांड है वो एक्टिवेट हो जाएगा, आपको शेल कमांड ऐसा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जो है आप स्प्लिट स्क्रीन को हटा सकते हो। अभी हमें जो है यहाँ पे स्प्लिट स्प्लिट स्क्रीन पे ही हम जो है मतलब उसके जो है हम यहाँ पे LADB application पे ही यूज़ करेंगे। यहाँ पे आपको शेल कमांड ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। शेल कमांड जैसे ही आपको ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा तो आप जो है स्प्लिट स्क्रीन को हटा सकते हो। उसके बाद आपको सबसे पहले जाना है हमें, हम जो है यहाँ पे अभी वी जो प्ले स्टोर है उसको हम यहाँ पे uninstall करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है Package नेम पे चले जाना है। जो भी आपका uninstall, जो भी आपको सिस्टम है आपको uninstall करना है उसको उसका पैकेज जो है वो यहाँ पे हम सर्च करेंगे। तो यहाँ पे जो है आप स्क्रॉल करके भी सर्च कर सकते हो, जो भी ऐप को आप uninstall करना चाहते हो वो ऐप को आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो या तो स्क्रॉल भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। तो हमारे केस में, मेरे केस में जो था वीवो प्ले स्टोर था, वीवो ऐप स्टोर जो भी है उसको यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा सर्च कर लेता हूँ, यहाँ पे वी प्ले स्टोर का वी प्ले स्टोर करके यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही सर्च करता हूँ यहाँ पे यहाँ पे मेरे को ऑप्शन में सर्च ऑप्शन मिल गया है, तो उस पर टैप करता हूँ। ये ऑटोमेटिकली जो है ये पैकेज जो एप्लीकेशन है वो डायरेक्टली मेरे को ले जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो वी प्ले स्टोर था, वी ऐप स्टोर जो है वो यहाँ पे मिल गया। तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे यहाँ आपको कुछ नहीं करना, वीवो ऐप स्टोर यहाँ पे मेरे केस में है तो आपको सिंपली कॉपी पे कर देना है, ठीक है। तो आप जैसे आप कॉपी पे करेंगे आपको जो है Package name कॉपी हो जाएगा और आपको नोट्स में जाके पेस्ट कर लेना है। आपको पैकेज पैकेज नेम जो भी है वो कॉपी हो जाएगा, आप नोट्स में जाके जो है पेस्ट कर लो।
तो यहाँ पे मैंने नोट्स ओपन कर लिया है, तो यहाँ पे पेस्ट कर लिया। आप कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हो, मैं यहाँ पे नोट्स में पेस्ट कर रहा हूँ। तो जैसे ही नोट्स पे पेस्ट कर देते हैं तो आपको उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा अमेंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको Package name जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पैकेज डॉट कॉम यहाँ पे दिख रहा होगा, पैकेज कॉलन कॉम। तो आपको कॉम के कॉम से पहले जो भी है वो सबको हटा देना पड़ेगा, ठीक है। तो आप कॉम से पहले जो भी है उसको पूरा हटा देना पड़ेगा। आप बैक स्पेस करके पूरा हटा देना है आपको, ठीक है। तो कॉम से पहले जो भी, जो भी दिख रहा होगा ऐप स्टोर पैकेज, वो सबको आपको हटाना पड़ेगा। यहाँ पे बैक स्पेस से आप पूरा हटा सकते हो। तो यहाँ पे जैसे ही हटा देंगे, यहाँ पे देख सकते हैं com dot Vivo dot app store मिल गया, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे सेम आपको लॉन्चर के बाद जो भी है, मतलब लॉन्चर से जो भी है वो सबको भी आपको हटा देना है। तो यहाँ पे लॉन्चर से सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं, और लॉन्चर के बाद जो भी है मतलब लॉन्चर से लेके पूरा एंड तक आपको सिंपली हटा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे सेलेक्ट करके लॉन्चर्स को हटा दिया। यहाँ पे हमें जो दिख रहा होगा com dot Vivo dot app store, ये हमारा ओरिजिनल पैकेज मतलब जो भी पैकेज है इसको हम यहाँ पे uninstall कर देंगे। तो आपको सिंपली जो है मैं आपको वापस दिखा देता हूँ। आपको सबसे पहले प्ले पेस्ट कर देना जो भी पैकेज कॉपी है क्या है। उसके बाद आपको कॉम से पहले जो भी है वो सबको हटा देना पड़ेगा। तो कॉम से पहले जाइए, उसके बाद पूरा बैक स्पेस हटा के पूरा हटा दीजिए। उसके बाद जो भी लॉन्चर से दिख रहा होगा वो लॉन्चर से लेके पूरा नीचे तक हटा दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे लॉन्चर से लेके पूरा एंड कर देंगे। उसके बाद जो भी हमारा बचा रहेगा उसको हमें कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे com dot Vivo dot app store, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कॉपी कट जो भी है वो आपको कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं कॉपी कर लिया हूँ। आपको जाना है LADB application में अभी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे LADB application open करने के बाद यहाँ पे आपको सिर्फ एक छोटा सा कमांड टाइप करना है, ठीक है, जिसका नाम है P M space uninstall. Spelling थोड़ा ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, पी एम स्पेस uninstall. उसके बाद आपको स्पेस देके हाइफन हाइफन दो बार हाइफन हाइफन डालना है। उसके बाद आपको यूज़र डालना है, ठीक है, यू एस ई आर बिना स्पेस के। उसके बाद फिर से स्पेस, उसके बाद ज़ीरो, उसके बाद फिर से स्पेस, उसके बाद आपको जो भी है आपको पेस्ट कर देना पैकेज, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं P M uninstall, P M space uninstall space दो बार हाइफन, उसके बाद यूज़र, फिर स्पेस, उसके बाद ज़ीरो, फिर स्पेस, उसके बाद पेस्ट कर दीजिए। जो भी आपका Package name है वो आपको यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। जैसे ही पेस्ट कर देंगे आपको जो है, जो आपको आप फिर से एक बार वेरीफाई कर लीजिए जो भी आपने टाइप किया सही है। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे कर देना है या फिर एंटर पे कर देना है। जैसे ही यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ, नेक्स्ट पे करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेस आ गया। यानी यहाँ पे हमारा जो सिस्टम ऐप जो कि वीवो ऐप स्टोर था वो यहाँ पे uninstall हो गया, यहाँ पे सक्सेस आ गया। अब यहाँ पे मिनिमाइज करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा एप्लीकेशन जो वो यहाँ से उड़ गया, यानी कंप्लीटली uninstall हो गया। तो ऐसे करके जो है आप कोई भी System Apps को uninstall कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है। इस video को बिना स्किप किए देखिएगा तो आपको जो है आपको सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको फिर से कन्फ्यूजन आता है तो आप फिर से शुरू से एक बार video को देख लीजिए। तो ऐसे करके जो है आप System Apps को uninstall कर सकते हो। दोस्तों video को लाइक एंड कमेंट जरूर कर दीजिए ना। और आज का video बस इतना ही था। तो मिलते हैं अगले video में। Till then stay safe, take care and bye.